तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 5 सितंबर 2019 गुरुवार के दिन का। तो आज के राशिफल के अनुसार आज का दिन जो है 12 में से 6 राशि वालों के लिए आर्थिक रूप से काफ़ी मजबूत रहेगा व अन्य राशि वालों को आज मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होगी। तो आज भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है, गुरुवार का दिन है। तो आज का दिन भगवान विष्णु जी एवं देवगुरु बृहस्पति को समर्पित है। आज के दिन गुरु की आराधना करना व भगवान विष्णु जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन करना विशेष फलदायी रहता है। इनकी श्रद्धा पूर्वक आराधना करने से और इनसे संबंधित विशेष उपाय करने से हमें उत्तम ज्ञान व शिक्षा के क्षेत्र में अपार सफलताएं मिलती रहती है। साथ ही आप जिस किसी क्षेत्र में भी कार्य कर रहे हों उसमें आपको सफलता मिलती है व हर जगह सम्मान की प्राप्ति होती है। तो हमारे धर्म शास्त्रों के अनुसार देवगुरु बृहस्पति की आराधना सभी देवता करते हैं, उन्हें भी शुभ फलों की प्राप्ति होती है। तो जिस किसी की भी राशि के अनुसार गुरु ग्रह अशुभ होते हैं उन्हें जीवन में आर्थिक संकट, व्यर्थ का तनाव व भारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा जिन कन्याओं का गुरु ग्रह अशुभ होता है उन्हें विवाह में कई बाधाएं आती है और विवाह पश्चात यदि गुरु ग्रह अशुभ होता है तो दाम्पत्य जीवन में दुख संकटों का सामना करना पड़ता है। तो जिस पर गुरु की कृपा होती है उस पर सभी की कृपा सदैव ही बनी रहती है। तो देवगुरु बृहस्पति की विशेष कृपा को पाने के लिए, उनको प्रसन्न करने के लिए कुछ विशेष सरल से उपाय है। यह उपाय आपको अवश्य ही अपनाना चाहिए, जिससे आपके घर, आपके जीवन में सुख, समृद्धि और शांति बनी रहे। तो सबसे पहली बात इसमें यह है कि जीवन में कभी भी आप किसी भी संत या ब्राह्मण व गुरु का अपमान भूल करके नहीं करें, और जिससे जीवन में आप, आपने कुछ भी सीखा हो वही आपका गुरु कहलाता है। और सबसे पहले आपके गुरु माता-पिता होते हैं, जिसके पश्चात आप जिसे भी गुरु मानते हो उनको आप गुरु मान सकते हैं। तो इन लोगों का आपको अपमान जीवन में भूल करके नहीं करना चाहिए, वरना जीवन में कभी आप सफल नहीं हो पाएंगे। और गुरु को प्रसन्न करने के लिए गुरुवार का व्रत सबसे श्रेष्ठ होता है। इस दिन प्रातःकाल शीघ्र उठ करके स्नान करना चाहिए। अपने घर के देव मंदिर में भगवान विष्णु जी की तस्वीर या प्रतिमा के सामने गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके इस व्रत का मन में संकल्प लेना चाहिए। और इस दिन भगवान विष्णु जी की या पीपल के वृक्ष की अथवा केल के वृक्ष की श्रद्धा पूर्वक पूजन करना चाहिए। इस दिन पीले वस्त्र ही धारण करना चाहिए व एक समय भोजन या फलाहार लेना चाहिए। उसमें भी आपको हल्दी का प्रयोग अधिक से अधिक करना चाहिए। यदि आप फलाहार करते हैं तो पीले फलों का प्रयोग अधिक से अधिक करें तो आपके लिए उत्तम रहेगा। और इस दिन अपनी शक्ति के अनुसार आपको दान भी करना चाहिए। दान में पीली वस्तुओं का दान करें तो काफ़ी अच्छा रहता है। और यह जो व्रत है आप अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार कर सकते हैं। पाँच अथवा ग्यारह गुरुवार का व्रत आप कर सकते हैं। आपका व्रत पूर्ण होने पर आप एक पीले वस्त्र में पीली दाल, पीला अनाज, श्रीफल, सोने की वस्तु रख करके और दक्षिणा रख करके किसी भी देव मंदिर में अर्पण करें या किसी भी ब्राह्मण को दान में देवे और दक्षिणा देवे तो ऐसा करने से इस व्रत की पूर्णता होती है और देवगुरु बृहस्पति की विशेष कृपा बनी रहती है। कार्य क्षेत्र में सफलता इससे मिलती रहती है। तो आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल छः बजे, सूर्यास्त होगा शाम छः बज के अड़तीस मिनट पर। आज अनुराधा नक्षत्र से दिन की शुरुआत होगी। आज वैधृति व विष्कुंभ नाम के शुभ योग रहेंगे। आज चंद्रमा का संचरण वृश्चिक राशि में होगा। आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त इस प्रकार से है। दिन के ग्यारह बज के चौपन मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के चवालीस मिनट तक अभिजीत मुहूर्त रहेगा। तो इस दौरान आप कोई भी शुभ काम कर सकते हैं, किसी नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। शास्त्रों के अनुसार यह समय काफ़ी श्रेष्ठ माना जाता है। इसके अलावा आज अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रातःकाल दस बज के तेरह मिनट से आरंभ होकर के तो दिन के तीन बज के सोलह मिनट तक चलेगा। पुनः दिन के ग्यारह बज के तीन मिनट से आरंभ होकर के तो सायं चार बज के सात मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान आपको किसी भी शुभ कार्य को करने से बचना चाहिए। आज राहु काल रहेगा दिन के एक बज के चौपन मिनट से आरंभ होकर के तो दिन के तीन बज के उनतीस मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान आपको कोई भी शुभ व मांगलिक कार्य नहीं करना चाहिए। आज दिशाशूल रहेगा दक्षिण दिशा में, तो दक्षिण दिशा की ओर मुख करके आपको किसी भी शुभ व नए काम की शुरुआत नहीं करना चाहिए और दक्षिण दिशा की यात्रा भी आपको नहीं करना चाहिए। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता का नाम उच्चारण करके आप यात्रा कर सकते हैं। आज चौगड़िया के अनुसार शुभ मुहूर्त इस प्रकार से रहेंगे। प्रातःकाल शुभ का चौगड़िया आरंभ होगा छह बजे से आरंभ होकर के तो प्रातः सात बज के पैंतीस मिनट तक रहेगा। प्रातःकाल चर का चौगड़िया आरंभ होगा दस बज के चौवालीस मिनट से तो दिन के बारह बज के उन्नीस मिनट तक रहेगा। दिन में लाभ का चौगड़िया आरंभ होगा बारह बज के उन्नीस मिनट से तो दिन के एक बज के चौपन मिनट तक चलेगा। दोपहर में अमृत का चौगड़िया आरंभ होगा एक बज के चौपन मिनट से आरंभ होकर के तो दिन के तीन बज के उनतीस मिनट तक रहेगा। शाम को शुभ का चौगड़िया आरंभ होगा पाँच बज के तीन मिनट से तो शाम छः बज के अड़तीस मिनट तक रहेगा।
तो चौघड़िया के अनु, अनुसार इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ या नया काम आरंभ कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की खरीदारी या बिक्री का काम आप कर सकते हैं, जो आपके लिए विशेष शुभ फलदायी रहेगा। तो आज जो है दो शुभ योगों के प्रभाव के कारण 12 में से छह राशि वालों को आर्थिक लाभ के योग प्रबल बन रहे हैं, वह अन्य राशि वालों को आज मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होगी। तो आज आपकी राशि के अनुसार कुछ सरल से उपाय आपको हम बताएंगे, जिससे आपके विघ्न संकट बाधाएं दूर होगी, आपका आर्थिक पक्ष भी आज मजबूत रहेगा। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि व्यापार में आपको अच्छा लाभ मिलने के संकेत हैं। आपको धन की बचत के लिए अपने खर्चों पर आज नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी। आपको पैतृक संपत्ति लाभ होने के योग हैं। यदि संपत्ति आदि को लेकर कानूनी कोई विवाद चल रहा हो तो उसमें भी परिस्थितियां आज आपके लिए अनुकूल रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि इस समय अपने काम में अहंकार को जगह आप नहीं दें, अन्यथा परिस्थितियां आपके विपरीत भी आज हो सकती है। आज पैसों की लेन देन में लापरवाही आपके लिए बड़ा नुकसानदेह हो सकती है। धन को लेकर किसी व्यक्ति पर जरूरत से ज़्यादा विश्वास आप नहीं करें, वह आपके साथ किसी प्रकार का धोखा या विश्वासघात कर सकता है। इसलिए आज आपको धन को लेकर के थोड़ा सा सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो संबंधों में आई दूरियां समाप्त आपकी हो जाएगी। जो लोग विवाहित होने के बाद भी किसी प्रकार के संबंधों में उलझे हुए हैं, उन्हें आज कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए आज आपको सतर्क रह करके व्यवहार करना चाहिए। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो धन कमाने के अच्छे अवसर आपको मिल पाएंगे, धन मिलने के स्रोत आपके बढ़ पाएंगे और आर्थिक स्थिति में भी आपके सुधार रहेगा। शेयर मार्केट आदि से लाभ मिलने की संभावना आज आपको ज़्यादा रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आप अपने साथी, सहयोगियों तथा निकटतम मित्रों से संपर्क में रहें। हो सकता है कि आपकी सेहत और संबंध अथवा ऐसे ही महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा हो जो आपकी सेहत के लिए लाभकारी हो। तो आज आपको विशेष करके खान पान पर नियंत्रण रखना चाहिए, योग ध्यान का सहारा लेना चाहिए, तो आपका स्वास्थ्य काफ़ी उत्तम रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान विष्णु जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। उन्हें पीला वस्त्र अर्पण करें, पीली मिठाई का भोग लगाएं, यथाशक्ति वहां बैठ करके उनके नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ।
वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यह समय आर्थिक मामलों में आपके लिए काफ़ी बेहद बेहद अच्छा रहेगा। धन लाभ के योग आपके लिए बन रहे हैं। यदि आर्थिक स्थिति आपकी कमजोर है तो उसमें धीरे धीरे सुधार होने के योग बनेंगे। जमा पूंजी में भी आपको वृद्धि आज देखने को मिल सकेगी। आज का दिन आर्थिक रूप से आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। धन का निवेश करते समय आज आपको सावधानी रखना चाहिए, अन्यथा आपको धन हानि के संकेत भी आज बन रहे हैं। विपरीत परिस्थिति में अपने धैर्य को आप नहीं खोएं और समझदारी के साथ अपना कदम आप आगे बढ़ाएं। घरेलू जीवन के लिए समय बहुत ही अच्छे संकेत आज देने जा रहा है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके पारिवारिक जीवन में अच्छे बदलाव की संभावना बन रही है। आज पूजा पाठ अथवा कोई शुभ मांगलिक कार्य आपके परिवार में संपन्न हो सकता है और दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा संभल करके आज आपको रहना चाहिए और जीवन साथी को आदर, सम्मान व महत्व अव-, अवश्य दें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो अधिक परिश्रम करने की आपको आवश्यकता है। आपके सभी कार्य समय पर पूर्ण होने के संकेत आज बन रहे हैं, परंतु आपको आज धीरज से काम लेना चाहिए। अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए उसमें कुछ नयापन या कोई परिवर्तन लाने का प्रयत्न आपको अवश्य करना चाहिए, जिससे आपको भविष्य में काफ़ी लाभ की प्राप्ति होगी। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा। आप स्वयं को ऊर्जा से आज भरा हुआ महसूस कर पाएंगे, लेकिन फिर भी आज मौसम संबंधी कोई समस्या आपको हो सकती है। विशेष करके आज खान पान पर नियंत्रण रखेंगे तो आज आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल के वृक्ष के पास शुद्ध घी का दीपक जला करके पीपल वृक्ष का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें और परिक्रमा करें। यथाशक्ति अपने इष्ट देवता का या भगवान विष्णु जी का नाम मंत्र उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। इस समय काम धंधे के चलते आप परिवार से दूर भी रह सकते हैं या अपना निवास या कार्यस्थल परिवर्तित कर सकते हैं और माता-पिता से आपके संबंध आत्मीय रहने की आज संभावना रहेगी। उनके आशीर्वाद से ही कार्य क्षेत्र में काफ़ी सफलताएं आप हासिल कर सकेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। भाई बहनों के साथ किसी बात को लेकर आपका मनमुटाव आज होने के संकेत हैं। हालांकि यह जो स्थिति है थोड़े समय के लिए रहेगी, बाद में परिस्थिति आपके लिए सामान्य अनुकूल रहेगी। परिजनों के बीच सामंजस्य की स्थिति आज आपको वैसे देखने को मिलेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जीवन साथी के स्वभाव में आध्यात्मिकता व क्रोध दोनों की अधिकता आज रह सकती है। तो इस दौरान आपको अपने स्वभाव में थोड़ी सी विनम्रता रखने की आवश्यकता रहेगी तो उत्तम रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आप जितना अधिक परिश्रम करेंगे उतना अधिक धन अर्जित कर पाएंगे। अपने प्रयासों और दृढ़ निश्चय के कारण आप जल्दी ही सफलताएं हासिल कर पाएंगे।
नौकरी और व्यापार के कारण आपको अपने निवास स्थान से अलग भी रहना पड़ सकता है, कहीं दूर भी आपको जाना पड़ सकता है, जो आपके लिए लाभप्रद ही होगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको उत्तम स्वास्थ्य के लिए पौष्टिक भोजन लेना चाहिए, खान पान पर थोड़ा नियंत्रण रखना चाहिए, तो आज आपका स्वास्थ्य भी उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं, श्रद्धापूर्वक उनका पूजन करें, पीले पुष्प की माला चढ़ाएं, पीले फल चढ़ाएं, यथाशक्ति वहां बैठ करके उनके नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपको आय के नए स्रोत प्राप्त होने की पूरी उम्मीद आज रहेगी। किसी जगह फंसा हुआ धन आपको वापस मिलने की संभावना आज अधिक रहेगी। आज सितारों का साथ आपको मिल पाएगा, पैसों की आवक आपकी बेहतर होगी, आपकी आय में वृद्धि आज हो सकेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि जमीन या प्रॉपर्टी आदि खरीदने का योग आपके बन, आपका बन रहा है या आपको पैतृक संपत्ति की सौगात भी मिल सकती है। आज शॉर्टकट या कम मेहनत से अधिक पैसा कमाने का विचार यदि आपके दिमाग में चल रहा है तो इस विचार को अपने मन में जगह आप नहीं दें, वरना आपको नुकसान हो सकता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज प्रेम व मीठी वाणी को ढाल बना करके आप अपने रिश्तों को मजबूत बना सकते हैं। अपने जीवन साथी के स्वभाव में बदलाव होने पर आज आपको बड़ा ही आश्चर्य होगा। आज पारिवारिक जीवन आपके लिए अनुकूल रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो यदि आप अपने व्यापार को बढ़ाने का विचार कर रहे हैं तो सावधानी आज आपको रखना चाहिए। आपके जो विरोधी पक्ष है आज आपके सामने वैसे नहीं टिक पाएंगे। आपको आमदनी के नए मार्ग भी आज मिलेंगे, जिससे आपको आर्थिक लाभ की प्राप्ति हो पाएगी। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज विशेष करके शाकाहारी भोजन का प्रयोग करें और नियमित दिनचर्या का प्रयोग करें तो दिन आपके लिए बेहतर रहेगा। आपका स्वास्थ्य भी आज उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान लक्ष्मी नारायण जी का पूजन करें और पीला अनाज व पीला फल उनको अर्पण करें। यथाशक्ति वहां बैठ करके उनके नाम मंत्रों का उच्चारण करें।
ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो आपको प्रमोशन या उन्नति उसमें मिल सकती है। साथ ही आज आपकी आय में वृद्धि होगी। कुछ लोग काम धंधे के चलते विदेश या दूर जा सकते हैं, जिसमें भी आपको लाभ की प्राप्ति हो सकेगी। अपने सीनियर्स का सम्मान आज अवश्य करें। आज के दिन सही समय पर सही निर्णय लेना आज आपके लाभ में काफ़ी वृद्धि करेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कठोर परिश्रम के माध्यम से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। धन कमाने के लिए अपनी बुद्धि का प्रयोग अवश्य करें एवं किसी अनुचित मार्ग को नहीं अपनाएं। आर्थिक तंगी से बचने के लिए अनावश्यक ढंग से धन खर्च आज नहीं करें तो उत्तम रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो छोटी छोटी बातों पर परिवार में आज तनाव की स्थिति हो सकती है। हालांकि आपको इस समय धैर्य का परिचय देने की आवश्यकता रहेगी। मित्रों व भाई बहनों के साथ घूमने फिरने के अनेक अवसर मिलने के कारण आपकी मानसिक प्रसन्नता आज बनी रहेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कोई बड़ा निवेश के लिए यह समय काफ़ी उपयुक्त है और कहीं से पुराना फंसा हुआ धन प्राप्त होने के कारण आपकी आर्थिक स्थिति में काफ़ी सुधार रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना चाहिए। स्वास्थ्य के प्रति आपको सजग आज रहना चाहिए, क्योंकि मौसम संबंधी कोई बीमारी आपको हो सकती है, इसलिए आज खान पान पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें। योग व ध्यान का सहारा ले तो आपका स्वास्थ्य और भी बेहतर रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका सुनहरा रंग है। सुनहरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात केल के वृक्ष के पास शुद्ध घी का दीपक जला करके केल के वृक्ष की श्रद्धापूर्वक पूजन करें। पीला वस्त्र, पीली मिठाई अर्पण करें। यथाशक्ति अपने इष्ट देवता का या भगवान विष्णु जी का नाम मंत्र वहां बैठ करके उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यदि आपकी योग्यता है तो आपको जॉब मिलने की पूरी संभावना रहेगी और वहीं जो जातक नौकरी आदि कर रहे हैं उनकी पदोन्नति अथवा उनकी आय में अच्छी खासी वृद्धि हो सकेगी। आज भाई बहनों के द्वारा आपको करियर में मदद मिल पाएगी और कार्य क्षेत्र में आपकी कुशल कार्यशैली से सीनियर्स आज आपसे काफ़ी प्रभावित रहेंगे, आपको सम्मान भी देंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप जोश, ऊर्जा, उमंग, उत्साह से आज भरे रहेंगे, लेकिन आपको अपने स्वभाव में क्रोध की अधिकता आज महसूस होगी, तो इस पर नियंत्रण आपको रखना चाहिए, अन्यथा इससे दूसरों के सामने आपकी नकारात्मक छवि भी आज बन सकती है। विशेष करके क्रोध पर आज नियंत्रण बनाए रखेंगे तो दिन आपके लिए उत्तम रहेगा।
आज लाइफ की यदि हम बात करें तो परिवार की सुख सुविधाओं में आपके वृद्धि होगी। संतान को भी जीवन में सफलता मिलेगी। पैतृक संपत्ति से जुड़ी कोई समस्या आपकी हल हो सकेगी, जो आपको आज मानसिक शांति प्रदान करेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो शेयर बाजार में निवेश करने से आपको लाभ की प्राप्ति हो सकेगी। प्रॉपर्टी का कार्य भी आपको सफलता दिलवाएगा। आज दिन के मध्य से आपका समय बेहतर होगा। बिगड़े हुए कार्य भी आज आपके बन सकते हैं। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज विशेष करके खान पान पर संयम आप रखेंगे तो आज आपका स्वास्थ्य पहले से भी काफ़ी बेहतर होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं, विष्णु जी का श्रद्धापूर्वक पूजन करें। वहां बैठ करके विष्णु विष्णु सहस्त्र नाम या विष्णु जी के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। इस समय आपके करियर की गाड़ी आगे बढ़ने में कई अवसर आपको प्राप्त हो सकेंगे और सरकारी क्षेत्र में जो लोग कार्य कर रहे हैं उनको ट्रांसफर या स्थान परिवर्तन होना संभावित है। प्राइवेट सेक्टर से जुड़े जो लोग हैं आज का दिन उनको सुनहरे अवसर प्राप्त करवा सकता है। इन अवसरों को भुनाने के लिए आज आपको तैयार रहना चाहिए। किसी भी अवसर को आप हाथ से जाने नहीं दे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि दिन की शुरुआत आपके खर्चे से हो सकेगी। सुख सुविधाओं पर आप अधिक खर्च करेंगे। आपको धन अर्जित करने पर ध्यान आज देना चाहिए, अन्यथा आपके लिए समस्या खड़ी हो सकती है। अपने व्यापार व्यवसाय से आपको एक संतुलित आर्थिक सहायता भी आज मिलेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपने प्रेमी जन से संबंध आपके अच्छे रहेंगे। एक दूसरे के साथ अच्छी सहानुभूति होने के कारण कामकाज के क्षेत्रों में एक दूसरे का सहयोग भी आपको प्राप्त होता रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो बड़े अधिकारी वर्ग के कारण पदोन्नति, वेतन वृद्धि के योग आपके लिए बन रहे हैं। आज लॉटरी एवं सट्टेबाजी के कारण धन हानि होना आपके लिए संभावित है। इनसे आप दूरी बनाए रखें तो बेहतर होगा। शेयर मार्केट में निवेश यदि आप करते हैं तो आज आपको सावधानी रखना चाहिए, आपके लिए बेहतर होगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको अनिद्रा, नेत्र विकार जैसी कोई समस्या हो सकती है। तो आज आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहना चाहिए, सजग रहना चाहिए। शरीर को पर्याप्त आराम दें, योग ध्यान का सहारा लें तो आज आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके उनका श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। पीली मिठाई का भोग लगा करके यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। तो वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि व्यापार में आपको अच्छा लाभ मिलने के संकेत हैं। आज एजुकेशन का विस्तार होने के योग हैं। आज कौशल विकास से संबंधित छात्रों को इसका काफ़ी फायदा मिल पाएगा और आज आपको पैतृक संपत्ति का लाभ भी मिलने के संकेत हैं। यदि संपत्ति आदि को लेकर कोई कानूनी विवाद यदि चल रहा हो तो उसमें जो परिणाम है वह आपके अनुकूल आज हो सकेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको धन की बचत के लिए अपने खर्चों पर नियंत्रण रखने की आज आवश्यकता रहेगी। धन का निवेश करते समय सावधानी अवश्य बरतें, अन्यथा आपको धन की ज़्यादा हानि हो सकती है। विपरीत परिस्थिति में अपने धैर्य को आप बनाए रखें और समझदारी के साथ आगे बढ़े, अपना कदम बढ़ाएं तो आज का दिन आपके लिए शुभ फलदायक हो सकेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप शारीरिक सुख से अधिक मानसिक शांति पाना चाहते हैं तो घर परिवार में मधुर व्यवहार यदि आप करेंगे तो आपको अनुकूल परिणाम मिलेंगे और आपको खुशी मिलेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो भाग्य का साथ आपको मिल पाएगा और कामकाज के क्षेत्रों में अच्छा लाभ आप प्राप्त कर सकेंगे। अकारण छोटी-छोटी समस्याएं आपको आज हो सकती है जिससे आर्थिक नुकसान होने की संभावना अधिक रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो विशेष रूप से अपने स्वास्थ्य के प्रति आज आपको सजग रहना चाहिए, क्योंकि आज आपको मौसम संबंधी कोई समस्या परेशान कर सकती है। इसलिए विशेष करके खान पान की वस्तुओं पर नियंत्रण बनाए रखें तो आपका स्वास्थ्य आज उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके श्रद्धापूर्वक उनकी पूजन करें, उनको पीले फल पीले पुष्प अर्पण करें, यथाशक्ति विष्णु भगवान के नाम मंत्रों का वहां बैठ करके उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। तो धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको आय के नए स्रोत प्राप्त होने की पूरी उम्मीद रहेगी। धन को बेतहाशा खर्च करने से आज आपको बचना चाहिए, यह आपके लिए उत्तम रहेगा। किसी जगह फंसा हुआ धन वापस मिलने के योग आपके लिए बन रहे हैं, आज आपको उसके लिए प्रयत्न भी करना चाहिए। आपको आर्थिक आर्थिक रूप से काफ़ी लाभ मिल सकेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यह समय नौकरी और व्यवसाय के क्षेत्र में भाग दौड़ भरा आपके लिए हो सकेगा। हो सकता है कि आपके प्रयासों के अनुसार आज आपको फल की प्राप्ति थोड़ी सी कम हो, परंतु आप निराश नहीं रहें, कोशिश अपनी जारी रखें। अपनी मेहनत से आपको एक अलग पहचान भी मिलेगी और अधूरे कार्य भी आज आपके पूरे हो सकेंगे।
आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके आकर्षण में वृद्धि होगी। आज आप संतुष्ट प्रसन्न रहेंगे। घर परिवार का माहौल भी आज आपके लिए अनुकूल रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज आपकी आय में वृद्धि होने के योग हैं। आपको अपने सहयोगियों का सहयोग मिल पाएगा। आपके विरोधी भी आज आपकी प्रशंसा करेंगे। इस समय धन में आपके बढ़ोतरी होने के योग है। व्यापार में भी आज आपको काफ़ी लाभ मिल सकेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो संतान का स्वास्थ्य आपकी चिंता का कारण हो सकता है, इसलिए अपनी संतान का विशेष ध्यान रखें। खान पान पर नियंत्रण आज बनाए रखेंगे तो परिवार में सभी का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल वृक्ष के यहाँ शुद्ध घी का दीपक जला करके और पीपल वृक्ष की श्रद्धापूर्वक हल्दी चंदन से पूजन करें और परिक्रमा लगावें। यथाशक्ति अपने इष्ट देवता का नाम उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपकी नौकरी आदि में बदलाव होने के योग है। आपको अपने कार्य क्षेत्र में बड़ी सफलता हासिल हो सकेगी। हालांकि इसके लिए आपको अपने प्रयत्न जारी रखने होंगे और कार्य क्षेत्र में आपके काम के अंदाज से सीनियर्स आपसे काफ़ी प्रभावित रहेंगे, आपको सम्मान भी देंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि इस समय पैसों की आवक आपकी बेहतर होगी और आय में भी वृद्धि होने के योग हैं। हालांकि दूसरी ओर खर्च बढ़ने से आपकी आमदनी कम लगने लगेगी, इसलिए आपके लिए बेहतर होगा कि खर्च पर थोड़ा सा नियंत्रण आप बनाए रखें तो आपके लिए बेहतर होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके संबंधों को मजबूती देने के लिए अपने जीवन साथी के साथ कहीं घूमने फिरने अवश्य जाएं। यह समय संबंध को बनाए रखने के लिए अच्छा रहेगा। घूमने फिरने से आपके संबंध काफ़ी मजबूत बने रहेंगे। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपका धन व्यय हो सकेगा। यह धन आपके घरेलू खर्चों पर और शौक पर पूरा होने में खर्च होगा। धन की आवाजाही वैसे ठीक ठाक रहेगी, इसके लिए अपने खर्चों को थोड़ा सा नियंत्रण में रखें तो बेहतर होगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो विशेष रूप से अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देने की आपको आवश्यकता रहेगी। जरा सी भूल आपकी बड़ी परेशानी का कारण हो सकती है, इसलिए विशेष करके खान पान का ध्यान रखेंगे तो आज आपका स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात केले के वृक्ष के यहाँ शुद्ध घी का दीपक जला करके हल्दी व चंदन से पूजन करें, पीला वस्त्र अर्पण करें, यथाशक्ति परिक्रमा करके अपने इष्ट देवता का वहाँ बैठ करके नाम उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। परिवार के साथ आप कुछ बेहतरीन पल बिताने वाले हैं। यह समय आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। इस समय घर परिवार से आपको खुशी मिलने लगेगी और परिवार में माहौल आपके लिए अनुकूल रहेगा। अपनी संतान के प्रति आपका लगाव कुछ ज़्यादा रहेगा। संतान को शिक्षा में कोई बड़ी उपलब्धि मिलेगी जिससे आपके मन को संतुष्टि आज होगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि ज़मीन या प्रॉपर्टी आदि खरीदने का योग आपके लिए बन रहा है। यदि आपको पैतृक संपत्ति की कोई सौगात मिल सकती है तो उसके लिए भी आज आप तैयार अवश्य रहें। शॉर्टकट या कम मेहनत से अधिक पैसा कमाने का विचार यदि आपके दिमाग में चल रहा है तो इस विचार को आप त्याग दें तो आपके लिए उत्तम होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय आपको यह ध्यान रखना चाहिए किसी प्रकार का तनाव आप नहीं लें तो आपकी लाइफ बेहतर रहेगी। अकारण किसी पर शक या संकोच आज नहीं करें, वह आपकी परेशानी का कारण आज हो सकता है। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो नई नई नौकरियों के अवसर आपको मिल पाएंगे। यदि आपकी योग्यता है तो नौकरी में आपको सफलता मिल पाएगी और कारोबारी वर्ग जो है आज काफ़ी लाभ प्राप्त कर पाएंगे। आर्थिक स्थिति में आज आपके मजबूती बनी रहेगी। आपकी सफलता के कारण आपके विरोधियों में भी बढ़ोतरी होगी। किसी भी व्यक्ति पर बिना सोचे विचारे विश्वास आज नहीं करें तो बेहतर होगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो साहसिक अथवा जोखिम भरे कार्यों में चोट आदि आपको नहीं लगे, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखें, खान पान पर नियंत्रण बनाए रखें तो आज आपका स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके विष्णु जी का हल्दी व चंदन से श्रद्धा पूर्वक पूजन करें और हल्दी चंदन का उनको तिलक लगावें, स्वयं भी उसका तिलक लगावें। पीली मिठाई का भोग उनको अर्पण करें। यथाशक्ति विष्णु भगवान के नाम मंत्रों का वहां बैठ करके जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि इस समय विभिन्न विषयों में आपकी रुचि बढ़ेगी। एक अच्छा वातावरण आपकी एकाग्रता बढ़ाने में आपको सहायता प्रदान करेगा। ज्ञान प्राप्ति के लिए आपके प्रयास आज सार्थक रहेंगे। आज मनोविज्ञान और गूढ़ विज्ञान से जुड़े जो विद्यार्थी है काफ़ी सफलताएं हासिल कर पाएंगे।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि इस समय साथी का पूरा सहयोग आपको प्राप्त होगा, जो आपके लिए निजी और पेशेवर जिंदगी के लिए काफ़ी फायदेमंद होगा। हालांकि पार्टनर से बातचीत के दौरान इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें कि आपकी बातों से उन्हें किसी प्रकार का कष्ट नहीं पहुंचे। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो समय उत्साहजनक बने रहने वाला है, लेकिन प्रेम के मामले में किसी प्रकार की जिद आपके उत्साह को कमजोर कर सकती है और साथी के द्वारा आपको अच्छे तोहफे मिलने के आसार आज रहेंगे, जिससे आज आपका मन भी प्रफुल्लित रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज गति आपकी थोड़ी सी धीमी रह सकती है। आपको नौकरी और व्यवसाय में समस्याएं बनी रहेगी। कार्यस्थल में हर प्रकार की सावधानी आपको रखना चाहिए। संयम से आज आपको काम लेना चाहिए तो व्यवसाय भी आज आपका बेहतर रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो अत्यधिक भागदौड़ होने के कारण आज आपको थकान व तनाव उत्पन्न हो सकता है, इसलिए आज मानसिक तनाव से बचे रहें। शरीर को पर्याप्त आराम दें तो आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल के वृक्ष के यहाँ शुद्ध घी का दीपक जला करके हल्दी व चंदन से पीपल के वृक्ष की पूजा करें। पीला वस्त्र पीपल के वृक्ष के यहाँ चढ़ाएं। पीली मिठाई का भोग लगा करके अपने इष्ट देवता का यथाशक्ति नाम उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।